हेलो बच्चों, तो कैसे हो सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे एंड हेल्दी होंगे। आज अपन लोग स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नंबर 21 11 NCERT का, ठीक है। तो आज अपन लोग इस चैप्टर को रीड आउट करते हैं, अच्छे से समझते हैं NCERT बेस्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है Neural Control and Coordination, यानी कि तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय। तो सबसे पहले अपन लोग जान लेते हैं इस चैप्टर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। तो nervous system की बात करते हैं तो ये एक्टोडर्मल होता है। कैसा होता है ओरिजिन के अंदर बच्चों? ये एक्टोडर्मल होता है, ठीक है ना। तो ये अपन को याद रखना, एक्टोडर्मल होता है। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट तो अपन को ये याद रखना, कैसा होता है ये उत्पत्ति में एक्टोडर्मल होता है। nervous system की जो संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई जो होती है वो नर्व सेल होती है, जिसको आप लोग न्यूरॉन बोलते हैं। देखो न्यूरॉन अलग है, नेफ्रॉन अलग है। नेफ्रॉन किडनी की है और न्यूरॉन जो होता है वो nervous system का होता है, ठीक है। ह्यूमन बीइंग के अंदर माने तो ये थर्टी बिलियन न्यूरॉन्स प्रेजेंट होते हैं। एक लाइन दे रखी है कोऑर्डिनेशन के बारे में, किसके बारे में दे रखी है? समन्वय यानी कि कोऑर्डिनेशन के बारे में। देखो क्या बोलना चाह रहा है इसके अंदर, मतलब क्या है कि जो समन्वयता होती है वो एक ऐसी क्रियाविधि है जिसके द्वारा दो या अधिक अंगों में क्रियाशीलता बढ़ती है। जैसे अपन लोग बात कर रहे हैं कि अगर अपन लोग व्यायाम करते हैं तो जब व्यायाम करते हैं तब अपने पेशियों के संचालन हेतु ऊर्जा की आवश्यकता भी बढ़ जाती है और ऑक्सीजन की आवश्यकता भी क्या होती है बच्चों, बढ़ जाती है। तो इसको आपूर्ति करने के लिए आपको पता है श्वसन दर बढ़ जाती है, अपनी हार्ट बीट है वो बढ़ जाती है, अपनी जो किडनीज के फंक्शन होते हैं वो बढ़ जाते हैं। तो एक ऑर्गन से रिलेटेड क्या हो रहे हैं, बहुत सारे ऑर्गन की जो क्रियाशीलता होती है वो भी बढ़ रही है, ठीक है ना। तो इसी को अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों, कोऑर्डिनेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको अपन लोग? समन्वय बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन बोलते हैं। सेकंड थिंग मैं आपको बताता हूं, जैसे कि अपने बॉडी के अंदर जो कोऑर्डिनेशन का फंक्शन होता है, ठीक है, होता है जिसको अपन इंटीग्रेट बोलते हैं, ठीक है। इंटीग्रेशन का जो फंक्शन होता है वो दो सिस्टम मिलकर करते हैं। कौन कौन से? एक तो तंत्रिका तंत्र होता है और दूसरा अंतःस्रावी तंत्र होता है, ठीक है ना। एक तो तंत्रिका तंत्र होता है और दूसरा अंतःस्रावी तंत्र होता है। ये दोनों सिस्टम जो होते हैं वो मिलकर कार्य करते हैं। तो जो अंतःस्रावी तंत्र होता है जिसको अपन एंडोक्राइन सिस्टम बोलते हैं, ये बहुत ही स्लो होता है, ध्यान रखना। इसकी जो स्पीड होती है बहुत स्लो स्पीड होती है, याद रखना। और ये जो केमिकल मैसेंजर रक्त के अंदर मूव करता है वो उनको अपन लोग क्या बोलते हैं, हार्मोन्स बोलते हैं। कौन से है केमिकल मैसेंजर बच्चों? हार्मोन्स होते हैं। वहीं अगर बात करते हैं तंत्रिका तंत्र, तो भैया तंत्रिका तंत्र यानी कि जो nervous system होता है वो क्विक होता है, हाई स्पीड होता है, फास्ट होता है, इसके अंदर कुछ भी डिले नहीं होता है, याद रखना। नो डिले सर्विस, अविलंब सेवा, ठीक है। तो क्विक ये रिस्पॉन्स शो करता है और इसके अंदर रिसेप्टर वगैरह होते हैं, सेंसरी होते हैं, इफेक्टर ऑर्गन वगैरह होते हैं, इनकी सहायता से ये कार्य करता है, ठीक है ना। Then अपन लोग बात करते हैं तंत्रिका तंत्र। ध्यान समझना, तंत्रिका तंत्र ऐसे व्यवस्थित जाल तंत्र गठित करता है जो त्वरित समन्वय हेतु, जैसे मैंने अभी आपको बताया था, क्विक करता है, ठीक है। और एंडोक्राइन जो ग्लैंड होती है, एंडोक्राइन जो सिस्टम होता है वो क्या करता है भैया, रासायनिक समन्वय करता है, यानी कि हार्मोन्स के थ्रू अपने बॉडी के अंदर कोऑर्डिनेशन का फंक्शन करता है। इतना क्लियर हो गया बच्चों? ओके। इसके अंदर अपन लोग क्या क्या पढ़ेंगे, तंत्र के आवेग का संचरण कैसे होते हैं, आवेगों का सिनेप्स में संचरण कैसा होता है और रिफ्लेक्स आर्क के बारे में अपन लोग इसके अंदर स्टडी करने वाले हैं। तो पहले अपन लोग जानेंगे तंत्रिका तंत्र, ठीक है।
nervous system के बारे में अपन लोग जाते हैं, ठीक है। पहला आता है न्यूरल सिस्टम। पहला क्या आता है बच्चों? न्यूरल सिस्टम के बारे में जाते हैं। तो जो न्यूरल सिस्टम होता है उसके अंदर दो चीज़ें आती है, क्या क्या? एक तो नर्व सेल, ध्यान समझना क्या होता है, एक तो न्यूरॉन जिसको अपन लोग नर्व सेल बोलते हैं, ठीक है, न्यूरॉन्स। एक होता है न्यूरोग्लिया जिसको अपन लोग सपोर्टिंग सेल बोलते हैं। ये दोनों मिलकर क्या आ, किसका निर्माण करती है? न्यूरल सिस्टम का निर्माण करती है। बच्चों याद रखना, एक तो न्यूरॉन होता है, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, एक तो क्या होता है बच्चों, न्यूरॉन होता है, ठीक है, एक तो होता है न्यूरॉन होता है और एक होता है न्यूरोग्लियल सेल, ठीक है, जिसको अपन लोग सपोर्टिंग सेल भी बोलते हैं, ठीक है। आगे जानेंगे कौन कौन सी होती है, क्या क्या उनका फंक्शन होता है, न्यूरोग्लियल सेल। ओके, तो न्यूरॉन एंड न्यूरोग्लियल सेल मिलकर नर्वस टिश्यू का फॉर्मेशन करता है। किसका बच्चों? नर्वस टिश्यू का फॉर्मेशन करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चों। Then अपन लोग बात करते हैं जो, जो निम्न अकशेरुकी प्राणी होते हैं उनका तंत्रिकीय संगठन कैसा होता है? बहुत ही सरल होता है, बहुत ही सिंपल होता है। जैसे हाइड्रा के अंदर अपन लोग देखें तो हाइड्रा में कैसा होता है, तंत्रिकीय जाल के रूप में होता है। वहीं अगर बात करें कीटों के अंदर तो भैया कीटों का जो तंत्रिका तंत्र होता है, ठीक है, वो अधिक व्यवस्थित होता है, not well developed, अधिक व्यवस्थित होता है। अपने मस्तिष्क के अंदर बहुत सारे गुच्छिकाएं का मतलब क्या होता है, गैंग्लियंस प्रेजेंट होता है और साथ ही साथ क्या होता है उसके अंदर न्यूरल टिश्यू प्रेजेंट होता है। तो अपने ब्रेन किससे मिलकर बना होता है भैया? ये गैंग्लियंस एंड न्यूरल टिश्यू से मिलकर बना होता है। और कशेरुकी प्राणियों के अंदर भैया well developed nervous system present होता है, अधिक विकसित तंत्रिका तंत्र उपस्थित होता है। अब हम लोग बात करते हैं ह्यूमन का तंत्रिका तंत्र के बारे में बात करते हैं। तो मानव का तंत्रिकीय तंत्र की बात करते हैं तो बच्चों अपन इसको एक फ्लो चार्ट के थ्रू समझते हैं। मान लो ये अपना nervous system है, ठीक है, ये क्या है, nervous system है। इसको दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। कितने पार्ट में बच्चों? दो पार्ट में। कौन कौन सा? एक तो होता है C N S central nervous system, ठीक है, दूसरा होता है P N S peripheral nervous system. बच्चों याद रखना, पहला C N S central nervous system, एक होता है P N S peripheral nervous system, ठीक है। तो जो सेंट्रल nervous system होता है इसके अंदर दो चीजें आती है, एक तो ब्रेन आता है अपना और एक आता है स्पाइनल कॉर्ड। क्या होता है, एक तो ब्रेन आता है, दूसरा क्या होता है, स्पाइनल कॉर्ड आता है, ठीक है। तो ये दो चीजें आपको इसके अंदर याद रखना C N S central nervous system के अंदर। अब बात करते हैं पेरिफेरल nervous system के अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर अगर अपन लोग देखें तो इसमें क्रेनियल नर्व वगैरह आते हैं, एफरेंट नर्व आ गए, एफरेंट नर्व फाइबर आते हैं, इफेरेंट नर्व फाइबर आते हैं, जिसको सेंसरी एंड मोटर भी अपन लोग बोलते हैं। क्लियर है बच्चों? इसके अंदर ये सब कुछ दे रखा है, ठीक है। सेंसरी या फिर मोटर की बात करें तो सेंसरी यानी संवेदी होता है, मोटर यानी चालक होता है, ठीक है। सेंसरी को अपन लोग एफरेंट बोलते हैं, एफरेंट यानी अभिवाही, ठीक है, जिसको हिंदी में पेरिफेरल nervous system को क्या बोलते हैं, परिधीय तंत्रिका तंत्र। ये किस में बोलते हैं अपन लोग, हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर क्या क्या होती है, दो न्यूरॉन्स, जो नर्व, दो नर्व फाइबर प्रेजेंट होती है, कौन कौन सी, एक तो सेंसरी नर्व फाइबर और दूसरी मोटर नर्व फाइबर। तो पीएनएस के अंदर ये दोनों फाइबर प्रेजेंट होते हैं। अब पीएनएस को कितने पार्ट में डिवाइड करके रखा है बच्चों, पीएनएस को दो पार्ट में डिवाइड करके रखा है। कौन कौन सा, एक तो होता है एसएनएस, एक होता है एसएनएस, सेकंड थिंग आता है ए एन एस यानी autonomous nervous system. S N S का मतलब क्या होता है? Somatic nervous system. याद रखना बच्चों, ये क्या है? Somatic nervous system. Somatic nervous system का मतलब क्या होता है? ये स्केलेटल मसल्स पे काम करता है। ये जो इंपल्स होते हैं यानी कि सी एन एस से, मैं यहाँ पे नोट कर रहा हूँ, सी एन एस से जो इंपल्स होते हैं वो कहाँ पे लेके जाते हैं? स्केलेटल मसल के अंदर लेके जाते हैं, यानी कि जो वॉलेंट्री मसल्स होती हैं वहां पर वर्क करता है। कहाँ पर? स्केलेटल मसल्स के ऊपर, स्केलेटल मसल्स के ऊपर ये वर्क करता है, ठीक है ना। कौन करता है बच्चों ये? Somatic nervous system. तो सोमेटिक nervous system का क्या काम है, तो क्या रोल होता है? ये ऐच्छिक क्रिया के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है बच्चों। ये जो होता है वो वॉलेंट्री प्रोसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जैसे सीएनएस से इंपल्स को कहाँ पे लेके जाता है? ये स्केलेटल मसल्स की तरफ लेके जाता है। देन आप लोग बात करते हैं A N S. A N S का मतलब होता है ऑटोनॉमस nervous system या फिर ऑटोनॉमिक nervous system अपने इसको बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है, इसमें जो इंपल्स होते हैं वो भैया अनैच्छिक क्रिया के थ्रू, याद रखना, जो इसके अंदर जो इंपल्स होते हैं वो इनवॉलेंट्री मसल्स के ऊपर वर्क करते हैं, यानी जो स्मूथ मसल्स होती है, जो चिकनी मसल्स होती है, वहां पर ये वर्क करते हैं, ठीक है। तो मैं आपको ये रीड आउट करते हैं, अब इसको समझते हैं, ध्यान से देखना। मानव का तंत्रिका तंत्र जो होता है वो दो भागों में विभाजित होता है। एक तो सीएनएस यानी कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, दूसरा आता है पेरिफेरल nervous system यानी कि पीएनएस परिधीय तंत्रिका तंत्र। तो सीएनएस के अंदर कौन कौन से आ गए भैया? एक तो ब्रेन आ गया, दूसरा मेरुरज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड आ गया, ठीक है। ये क्या करता है? सूचनाओं का संसाधन एवं नियंत्रण करता है। अब बात करते हैं पीएनएस के बारे में। जो पीएनएस होता है, ध्यान समझना, पीएनएस होता है इसके अंदर दो तरह की तंत्रिकाएं होती है। कितने बच्चों? दो प्रकार की तंत्रिकाएं होते हैं, दो प्रकार के नर्व फाइबर प्रेजेंट होते हैं। एक तो होता है सेंसरी नर्व फाइबर और एक होता है मोटर नर्व फाइबर। सेंसरी को अपन लोग एफरेंट भी बोलते हैं एंड मोटर को अपन लोग ईफ्रेंट बोलते हैं, ठीक है बच्चों। सेंसरी को अपन लोग एफरेंट बोलते हैं और मोटर को अपन लोग ईफ्रेंट बोलते हैं, ठीक है। अब पीएनएस के कितने पार्ट है बच्चों? दो पार्ट है। कौन कौन से? एक तो होता है ऑटोनॉमिक nervous system, ठीक है, एक होता है सोमेटिक। तो सोमेटिक हिंदी में क्या बोलते हैं? कायिक तंत्रिका तंत्र, और ऑटोनॉमिक यानी कि स्वायत्त तंत्रिका तंत्र अपन लोग इसको इंग्लिश में बोलते हैं। इतना क्लियर हो गया? ओके, समझते ध्यान से देखना। जो कायिक तंत्रिका तंत्र होता है यानी कि जो सोमेटिक nervous system होता है, तो बच्चों यहाँ पर करेक्शन है, जो कायिक तंत्रिका तंत्र होता है वो दीपनों को सीएनएस से कहाँ लेके जाता है? शरीर की ऐच्छिक अंगों तक। यहाँ पर करेक्शन कर लेना, ये ऐच्छिक आएगा यहाँ पे, ठीक है, ऐच्छिक अंगों व चिकनी पेशियों में नहीं आएगा बच्चों, ये गलत दे रखा है, ठीक है ना, ऐच्छिक पेशियों में आता है। ओके, तो आपको याद रखना, चिकनी पेशियों में पहुंचा ये गलत है। चिकनी पेशी जो होती है वो अनैच्छिक पेशियां होती है बच्चों, कैसी होती है वो? इनवॉलेंट्री मसल्स होती है। तो ये करेक्शन करना आपको, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्टली जो लाइन दे रखा है वो गलत लाइन है।
वहीं अगर बात करते हैं स्वायत्त तंत्रिका तंत्र की बात करते हैं, ठीक है, ऑटोनॉमस जो सिस्टम होता है उसकी बात करें तो ये जो सीएनएस से जो इंपल्स होते हैं वो इनवॉलेंट्री मसल्स तक लेके जाता है, वो चिकनी पेशियों तक लेके जाता है। तो बच्चों यहाँ पर करेक्शन करना है, तो जो सोमेटिक nervous system होता है वो सीएनएस यानी सेंट्रल nervous system से इंपल्स को कहाँ लेके जाता है, आवेगों को कहाँ लेकर जाता है, जो कंकालीय या फिर स्केलेटल मसल्स होती है या फिर जो ऐच्छिक पेशियाँ होती है वहाँ तक स्थानांतरित करता है। वहीं अगर बात करते हैं अपन लोग P N sorry A N S यानी कि ऑटोनॉमस nervous system की बात करें तो ये सीएनएस से कहाँ लेके जाते हैं, इनवॉलेंट्री मसल्स तक लेके जाता है बच्चों, कहाँ तक लेके जाता है ये, इनवॉलेंट्री मसल्स तक लेके जाता है। तो इतना क्लियर हुआ, ओके। तो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र की बात करें अपन लोग तो ईएनएस के दो पार्ट हो गए। ईएनएस के कौन कौन से होते हैं, एक तो आता है S S N S S N S sympathetic nervous system और एक आता है पैरासिम्पैथेटिक nervous system. याद रखना सिंपैथेटिक nervous system एक आता है पैरासिम्पैथेटिक nervous system. मोटा मोटा आपको ये याद रखना है भैया, सिंपैथेटिक nervous system क्या करता है, बॉडी के जो फंक्शन वगैरह होते हैं उनको इंक्रीज करने का काम करता है, और पैरासिम्पैथेटिक nervous system क्या करता है, उसको डिक्रीज करने का काम कर सकता है, काम करता है। तो ठीक है, तो इसका जो मेन रोल होता है वो सिंपैथेटिक nervous system का एंड सिंपैथेटिक nervous system की बात करें तो सिंपैथेटिक nervous system का जो रोल होता है वो भैया इमरजेंसी कंडीशन के अंदर ही ज़्यादातर होता है। तो इसको आप नॉर्मली याद रख सकते हो। अब बात करते हैं अपन लोग तंत्रिका कोशिका यानी न्यूरॉन्स की बात करते हैं, ठीक है। जो न्यूरॉन्स होती है वो तंत्रिका तंत्र के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है। बच्चों कैसी है ये, स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है किसकी, अपने nervous system यानी कि तंत्रिका तंत्र की। तो अगर न्यूरॉन्स को अपन लोग देखें तो न्यूरॉन्स के अंदर अपन लोग को तीन पार्ट देखने को मिलता है। एक तो कोशिका का है जिसको अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों, साइटॉन बोलते हैं, ठीक है, सेल बॉडी जिसको अपन लोग बोलते हैं। धूम्राक्ष की बात करें तो इसको डेंड्राइट्स बोलते हैं। देखो हिंदी टर्म्स थोड़े से अजीब से हैं। और तंत्रिकाक्ष की बात करें तो इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, एक्सोन, ठीक है। तो, तो ये साइटोन हो गया, ये डेंड्राइट्स हो गया और ये कैसा है, एक्सोन हो गया। तो अगर अपन लोग इसकी deeply या फिर अच्छे से स्टडी करें तो ध्यान से समझना। तो जो न्यूरॉन होते हैं वो प्योर एक्टोडर्मल होता है, जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया था। तीन पार्ट इसके होते हैं, डेंड्राइट, साइटोन को अपन लोग सेल बॉडी बोलते हैं, सोमा बोलते हैं, ठीक है, पेरिकैरियन भी बोलते हैं साइटोन को बच्चों क्या बोलते हैं, पेरिकैरियन भी अपन इसको बोलते हैं। वहीं अगर बात करें तो एक्सोन को अपन लोग क्या बोलते हैं, एक्सोन बोलते हैं। तो लॉन्गेस्ट सेल जो होती है अपनी बॉडी की वो कौन सी है, न्यूरॉन ही होती है। अगर इंपल्स की बात करें, अगर अपन लोग पोटेंशियल की बात करें तो उनका जो ट्रांसमिशन होता है, उनका जो स्थानांतरण होता है वह कहाँ से होता है, डेंड्राइट से कहाँ आता है, साइटोन, और साइटोन से किधर जाता है, एक्सोन की तरफ जाता है, ठीक है बच्चों। उसके अंदर और क्या क्या होता है यहाँ से देखना, इसमें भी दे रखा जो उद्दीपन होता है वो कोशिका काय की तरफ भेजते हैं। कौन भेजता है भैया, डेंड्राइट्स भेजते हैं। और डेंड्राइट्स भेजने के बाद कोशिका काय में आता है यानी कि साइटोन में आता है, और साइटोन से कहाँ जाता है, ये एक्सोन के अंदर जाता है, ठीक है। तो ये वन वे होता है, टू वे नहीं। इसके अंदर जो इंपल्स होते हैं वो एक ही दिशा की तरफ गमन करते हैं, एक ही दिशा की तरफ जाते हैं। लास्ट में जाने के बाद क्या प्रेजेंट होता है यहाँ पर बच्चों, यहाँ पर मिलता है आपको सिनेप्टिक नॉब्स मिलती है, ठीक है। क्या मिलती है लास्ट के अंदर, जिसको अपन लोग बोलते हैं टेलोडेंड्राइट्स अपन इनको बोलते हैं, ठीक है। जहाँ पर क्या प्रेजेंट होती है, सिनेप्टिक नॉब प्रेजेंट होती है। सिनेप्टिक नॉब्स के अंदर भैया सिनेप्स वेसिकल्स प्रेजेंट होते हैं। तो सिनेप्स वेसिकल्स के अंदर न्यूरो भरे होते हैं, जो केमिकल्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर भरे होते हैं। इन्हीं न्यूरोट्रांसमीटर के थ्रू जो इंपल्स होते हैं वो ट्रांसफर होते हैं एक न्यूरॉन्स से दूसरे न्यूरॉन्स की तरफ होते हैं। अगर अपन लोग टाइप ऑफ न्यूरॉन्स की बात करते हैं, ठीक है, न्यूरॉन्स के प्रकार की बात करें तो बहुत सारे टाइप होते हैं, लेकिन अपने सिलेबस में इतने सारे नहीं दे रखे, तो अपन जो सिलेबस में दे रखा है वही देखेंगे। पहला जो टाइप होता है वो है a polar, a polar, a polar neuron कौन सा होता है बच्चों? ए पोलर न्यूरॉन की बात करें तो इसके अंदर केवल और केवल क्या प्रेजेंट होता है, इसमें केवल और केवल साइटोन प्रेजेंट होता है बच्चों। क्या प्रेजेंट होता है इसके अंदर? केवल और केवल साइटोन प्रेजेंट होता है, ठीक है। देन अपन लोग बात करते हैं ए पोलर न्यूरॉन किन में होता है, तो जो हाइड्रा होते हैं, ठीक है, सिलेंट्रेटा का एक मेंबर है हाइड्रा, उसके अंदर ए पोलर न्यूरॉन्स प्रेजेंट होते हैं। देन अपन लोग बात करते हैं इसके अंदर यूनिपोलर न्यूरॉन्स की बात करें, किसके बच्चों? यूनिपोलर न्यूरॉन, ठीक है। सेकंड आता है यूनिपोलर, यूनिपोलर न्यूरॉन। तो यूनिपोलर न्यूरॉन होते हैं वो एम्ब्रियोनिक स्टेज में बनते हैं अपने। कब बनते हैं बच्चों? एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर। इसके अंदर साइटोन एंड एक्सोन दो ही चीज़ होते हैं। देन बात करते हैं अपन लोग द्विध्रुवीय न्यूरॉन। द्विध्रुवीय का मतलब क्या होता है? बाईपोलर बच्चों। देन क्या आता है? बाईपोलर, ठीक है, बाईपोलर। तो बाईपोलर जो न्यूरॉन होते हैं वो रेटिना के अंदर प्रेजेंट होते हैं। कहाँ बच्चों? रेटिना के अंदर हो गया, ओके। उसके साथ साथ अपन को एक्सटर्नल ईयर भी याद रखना, ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम याद रखना, इनके अंदर बाईपोलर न्यूरॉन प्रेजेंट होते हैं। बाईपोलर के अंदर क्या क्या मिलेगा आपको? एक तो आपको एक्सोन मिलेगा, एक डेंड्राइट्स मिलेगा, और क्या मिलेगा, एक ही अपन को इसके अंदर साइटोन मिलता है, एक ही साइटोन मिलता है। इसमें सिर्फ इतना देर का दृष्टि पटल के अंदर ये पाया जाता है बच्चों। कहाँ पाया जाता है? ये दृष्टि पटल के अंदर ही पाया जाता है। इतना क्लियर हो गया। उसके बाद बात करते हैं अपन लोग मल्टीपोलर न्यूरॉन की, जिसको अपन लोग बहुध्रुवीय बोलते हैं। जो मल्टीपोलर न्यूरॉन होते हैं वो 99% होते हैं। कितने बच्चों? 99% होते हैं। इसके अंदर जो एक्सोन होते हैं बच्चों वो एक होता है, जबकि जो डेंड्राइट्स वगैरह होते हैं वो दो भी हो सकते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे यानी कि जो मल्टीपोलर न्यूरॉन होते हैं वो अपनी बॉडी के अंदर सबसे ज़्यादा मैक्सिमम प्रेजेंट होते हैं। क्लियर है बच्चों? ओके। अब बात करते हैं जो एक्सोन होते हैं वो दो टाइप से होते हैं, एक तो माइलिनेटेड होता है और एक होता है नॉन माइलिनेटेड होता है। जो माइलिनेटेड एक्सोन होता है वहां पर आपको स्वान सेल देखने को मिलती है। स्वान सेल ही माइलिन शीथ का फॉर्मेशन करती है बच्चों। क्या स्वान सेल ही क्या करती है? माइलिन शीथ का फॉर्मेशन करती है। इतना क्लियर हुआ? ओके। इसके अंदर मैंने आपको एक चीज़ नहीं बताई थी, वो था निसल ग्रैन्यूल्स। तो अपन लोग थोड़ा निसल ग्रैन्यूल्स के बारे में भी जा, जानकारी ले लेते। देखो निसल ग्रैन्यूल्स जो क्या होता है, ये होता है R E R plus ribosome. आपको ये टर्म्स याद रखनी है। क्या बच्चों? R E R, R E R का मतलब क्या होता है? Rough endoplasmic reticulum and ribosome, ठीक है, एंड राइबोसोम। इन दोनों को अपन लोग क्या बोलते हैं? रिसेल निशल ग्रैन्यूल्स बोलते हैं। वैसे तो आपने कई जगह देखा भी होगा, ये आर ई आर के टुकड़े ही होते हैं। वैसे तो कई जगह ये भी लिखा होता है ये आर ई आर के टुकड़े ही होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ये R E R plus ribosome होता है, जिसका काम क्या है बच्चों? प्रोटीन संश्लेषण का काम होता है। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये जो नर्व सेल होती है इसके अंदर आपको सेंट्रियोल देखने को नहीं मिलेगा, तो इसमें याद रखना सेंट्रियोल अब्सेंट होता है। क्या? सेंट्रियोल इसके अंदर अब्सेंट होता है, ठीक है, ओके फाइन। अब बात करते हैं कुछ जगह ऐसी होती है जहां पर माइलिन शीथ के बीच के अंदर जो माइलिन आवरण होता है उसके बीच में आपको नोड ऑफ रैनवियर देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलेगा आपको? नोड ऑफ रैनवियर। तो मैं आपको इसके अंदर एक चीज़ बता देता हूँ, स्वान सेल के अंदर ये डायरेक्टली जुड़े रहते हैं। ये इस आवरण को अपन लोग क्या बोलते हैं, ध्यान से देखना, ये जो स्वान सेल का आवरण होता है बच्चों, ये जो ऊपर वाला जो आवरण है स्वान सेल का, इसको अपन लोग बोलते हैं न्यूरोलेमा। क्या बोलते हैं उसको अपन लोग? न्यूरीलेमा बोलते हैं। इस न्यूरीलेमा तो इसको बोल दिया, अच्छा, लेकिन इस एक्सोन का जो आवरण हो रहा है, इस एक्सोन का ये जो आउटर लेयर होती है एक्सोन वाली, इसको अपन लोग क्या बोलते हैं? एक्सोलेमा बोलते हैं। तो ये तो होगी एक्सोलेमा, और ये बाहर वाली स्वान सेल का जो कवरिंग होता है इसको अपन लोग क्या बोलते हैं? न्यूरीलेमा बोलते हैं, ठीक है। तो नोड ऑफ रेनवियर की बात करें तो यहाँ पर न्यूरिलीमा तो प्रेजेंट होती है, यहाँ से ये वाली आवरण तो इसके अंदर प्रेजेंट होती है, न्यूरिलीमा प्रेजेंट होती है, लेकिन इसमें माइलिन शीथ एब्सेंट होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, यहाँ पे क्या होता है? माइलिन शीथ एब्सेंट होता है, इसको अपन लोग बोलते हैं क्या? नोड ऑफ रेनवियर बोलते हैं, ठीक है, रेनवियर के नोड बोलते हैं। तो इसमें ये मेंशन भी किया हुआ है, यहाँ पर चारों माइलिन शीथ आवरण प्रेजेंट होता है, जहाँ पर माइलिन शीथ आवरण के बीच में क्या प्रेजेंट होता है? नोड ऑफ रेनवियर, क्योंकि यहाँ पर माइलिन शीथ एब्सेंट होता है, ठीक है, ओके फाइन। Then अपन लोग बात करते हैं माइलिनेटेड एंड नॉन माइलिनेटेड या अनमाइलिनेटेड की बात करें तो माइलिनेटेड जो होता है वो कहाँ पर प्रेजेंट होता है? माइलिनेटेड नर्व फाइबर प्रेजेंट होते हैं अपने एक तो क्रैनियल नर्व के अंदर और दूसरी स्पाइनल कॉर्ड के अंदर, ठीक है। तो अपन को ये दो जगह अपन को देखने को मिलते हैं, कौन? माइलिनेटेड नर्व फाइबर, ठीक है। वहीं अगर बात करें अनमाइलिनेटेड नर्व फाइबर की बात करते हैं तो अनमाइलिनेटेड जो नर्व फाइबर होते हैं वो अपन को एस एन एस, जो सोमेटिक nervous system होते हैं वहां पर एस एन एस का मतलब होता है सोमेटिक nervous system. और साथ ही साथ बात करते हैं अपन लोग ये कहां पर मिलेगा, A N S autonomic nervous system, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक मेंशन कर रहा हूँ S N S and and और एंड ए एन एस, ठीक है। तो S N S and A N S के अंदर अपन को नॉन माइलिनेटेड या फिर अनमाइलिनेटेड नर्व फाइबर प्रेजेंट होते हैं, नर्व फाइबर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको माइलिन शीथ नहीं देखा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, एक्सोन के ऊपर माइलिन शीथ क्या होता है, टोटली एब्सेंट होता है। It is clear, okay. Next हम लोग बात करते हैं न्यूरॉन के स्ट्रक्चर है, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये डेंड्राइट्स होते हैं, ठीक है। दो से ज़्यादा इसका मतलब ये कैसा हो गया, मल्टीपोलर हो गए। कैसा हो गया ये, मल्टीपोलर न्यूरॉन्स हो गए। जिसे ग्रेन्यूल्स यहाँ पर प्रेजेंट होता है जो कि R E R plus ribosome होते हैं, जो प्रोटीन संश्लेषण करते हैं। ये होता है साइटोन यानी कि कोशिका का, इसके अंदर एक केंद्रक होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ओके। यहाँ पे स्वान सेल आपको देख सकते हो, स्वान सेल के पास खुद का केंद्रक होता है, ठीक है, खुद का न्यूक्लियस होता है। ये होता है एक्सोन वाला पार्ट, यहाँ पे माइलिनेटेड वाला पार्ट है, बीच के अंदर नोड ऑफ रैनवियर है, ठीक है। ये वाला लास्ट वाला पार्ट है जिसको आप लोग टीलोडेंड्राइट्स बोलते हैं, ओके। सिनेप्टिक वेसिकल्स के अंदर सिनेप्टिक नॉब प्रेजेंट होती है और इन्हीं के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर भरे रहते हैं। इन्हीं के अंदर क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर भरे रहते हैं। अब ये जो सेक्शन है, ये जो आवेगों की उत्पत्ति एवं संचरण वाला सेक्शन है, ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। NCERT के अंदर बिल्कुल भी क्लियरली कुछ नहीं बता रखा है, लेकिन अपन इसको तीन डायग्राम से अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तीन स्टेज से अपन इसको अच्छे से कवर करेंगे, अच्छे से अपन इसको समझेंगे, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपन लोग, ध्यान से देखना। तो कंडक्शन ऑफ नर्व इंपल्स की बात करते हैं, कंडक्शन ऑफ नर्व इंपल्स की बात करते हैं। तो सपोज करना ये ये एक्सोनीमा है, क्या है ये? एक्सोनीमा, याद रखना। एक्सोनीमा मैंने आपको बता दिया, जो एक्सोन होती है उसकी लेयर होती है, ठीक है, उसकी मेम्ब्रेन होती है। तो सपोज करना ये एक्सोनीमा है। अब जब ये रेस्टिंग फेज में होती है, जब ये विराम अवस्था में होती है, उस टाइम क्या होता है, अंदर के साइड कैसा चार्ज होता है, इसके अंदर नेगेटिव चार्ज होता है, और बाहर के साइड कैसा होता है, इसके अंदर पॉजिटिव चार्ज होता है। क्यों होता है, इसके पीछे का रीजन समझो आप। इसलिए होता है because of, जब ये रेस्टिंग फेज के अंदर होती है तब ये पोटेशियम के लिए, ध्यान से सुनना, जब ये जब ये रेस्टिंग फेज में होती है तब ये potassium ion and chloride ion के लिए तो परमिएबल होती है, ठीक है, पोटेशियम एंड क्लोराइड आयन के लिए तो कैसी होती है, परमिएबल होती है, लेकिन सोडियम आयन के लिए ये इम्परमिएबल होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना आपको। सोडियम आयन जो होते हैं वो रेस्टिंग स्टेज के अंदर बहुत ही कम इम्परमिएबल होते हैं, जबकि जो पोटेशियम आयन होते हैं एंड क्लोराइड आयन होते हैं उनके लिए ये परमिएबल होती है। तो बाहर से जो क्लोराइड आयन वगैरह होते हैं वो कहाँ पे आएंगे, अंदर की साइड आएंगे। तो क्लोराइड आयन सीएल पे चार्ज कैसा होता है बच्चों, नेगेटिव होता है। तो अंदर वाली जो लेयर होती है वहां पे कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव। तो अपोजिट में आपको पता है पोलराइज हो जाएगी, तो पोलराइज हो जाएगी तो बाहर की तरफ कैसा चार्ज, पॉजिटिव चार्ज। तो अपन इसको क्या बोलते हैं, पोलराइज्ड न्यूरॉन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको अपन लोग, पोलराइज्ड न्यूरॉन बोलते हैं। It is clear, okay. अब यहाँ पर जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो कितने का आता है, वो आता है माइनस सेवेंटी, ठीक है, क्लियर हो गया इतना। अच्छा, उस कंडीशन के अंदर होता क्या है, इस कंडीशन में क्या होगा, यहां पर प्रेजेंट होता है sodium potassium pump, ATPase pump अपन इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं, sodium potassium ATPase pump, ATPase pump. ये क्या होता है, ओपन होता है। Very very important. Sodium potassium ATPase pump जब ओपन होता है तो बच्चों क्या होता है, अंदर से तीन सोडियम के मॉलिक्यूल क्या आएंगे, बाहर जाएंगे, और बाहर से दो पोटेशियम के मॉलिक्यूल क्या आएंगे, अंदर जाएंगे, ठीक है। तो ये तो दो पोटेशियम हो गया, और अंदर से बाहर क्या आ रहा है, तीन सोडियम आ रहा है, ठीक है, तीन एन ए प्लस आ रहा है, एन ए प्लस आ रहा है, ठीक है, याद रखना थ्री एन ए प्लस। तो एन ए प्लस तो कहाँ आ रहा है, अंदर से बाहर की तरफ आ रहा है, और पोटेशियम जो होता है वो बाहर से यानी कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर इंटर हो रहा है। कौन सा पंप ओपन होगा, sodium potassium ATPase pump pump open होगा। ये जो पंप होता है भैया, इसके अंदर एटीपी खर्च होती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना। ये क्या होता है, एटीपी इसके अंदर खर्च होती है, एटीपी इसके अंदर कंज्यूम होती है। इतना क्लियर हो गया। तो याद रखना विराम अवस्था, विराम कला विभव जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं, इसके अंदर क्या होता है, सोडियम पोटेशियम पंप ओपन होते हैं, ठीक है। तो इसको कौन कंट्रोल करता है, सोडियम पोटेशियम पंप कंट्रोल करता है। कुछ गेटेड चैनल भी होते हैं, जैसे सोडियम सोडियम गेटेड चैनल हो गया, पोटेशियम गेटेड चैनल हो गया, तो ये दोनों ही चैनल यहाँ पर क्लोज रहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्या ये दोनों ही चैनल यहाँ पर क्या होते हैं, क्लोज होते हैं। तो पोटेशियम वोल्टेज गेटेड चैनल बोलो चाहे फिर सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल बोलो, दोनों ही यहाँ पर क्लोज होते हैं। तो पहला जो स्टेप आता है, पहला जो स्टेप आता है उसको अपन लोग क्या बोलते हैं, उसको अपन लोग बोलते हैं रेस्टिंग स्टेज या फिर पोलराइज न्यूरॉन। इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, पोलराइजेशन। तो पहला तो आएगा पोलराइजेशन, ठीक है, पोलराइजेशन।
ओके, फर्स्ट स्टेप आपको याद रखना पोलराइजेशन, इसको अपन लोग विराम कला विभव भी बोलते हैं, जो कितना होता है सेवेंटी होता है, माइनस सेवेंटी होता है। इतना क्लियर हो गया। इसके अंदर कुछ ज़्यादा दे नहीं रखा, लेकिन जो पॉइंट दे रखा है वो अपन को याद रखना है, ध्यान से देखना। न्यूरॉन आवेग का संचरण नहीं करता, ठीक है। जैसे कि विराम कला अवस्था के अंदर तंत्रिकाक्ष यानी कि एक्सोन, याद रखना एक्सोन की झिल्ली, एक्सोन की झिल्ली कौन सी होती है बच्चों, जैसे मैंने अभी आपको बताया एक्सोनीमा, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, सोडियम आयन की तुलना में पोटेशियम आयन और क्लोराइड आयन के लिए अधिक पारगम्य होती है, सोडियम आयन की तुलना में। तो सोडियम आयन की तुलना के अंदर देखो लिस्ट परमिएबल होती है सोडियम आयन के लिए, आप नए भी बोलो तो ठीक है, ठीक है, लिस्ट परमिएबल होती है, लेकिन पोटेशियम एंड क्लोराइड आयन के लिए बहुत ही ज़्यादा ये परमिएबल होती है, बहुत ही ज़्यादा ये परमिएबल होती है, ठीक है। इसके अंदर क्या होगा, धीरे धीरे जो एक्सोन होते हैं, एक्सोन के तंत्रिका द्रव में, एक्सोन के तंत्रिका द्रव में यानी कि इंटरनल, क्या बोल रहा हूँ, इंट्रासेलुलर फ्लूइड के अंदर क्या होता है, पोटेशियम एंड नेगेटिव आवेशित जो प्रोटीन होती है वो बहुत ही ज़्यादा हो जाती है और सोडियम के जो सोडियम का कंसंट्रेशन होता है वो बहुत ही कम हो जाता है। अब इसकी जो कंसंट्रेशन होती है, ठीक है, उसकी जो आयनिक प्रवणता होती है उसको बनाए रखने के लिए क्या होगा, सोडियम पोटेशियम पंप काम करता है। अब ये सोडियम पोटेशियम पंप जब ओपन होता है तो भैया तीन सोडियम के मॉलिक्यूल क्या होंगे, तीन सोडियम के आयन क्या होंगे, बाहर पंप किए जाएंगे। वहीं अगर बात करें दो पोटेशियम के जो आयन होते हैं वो कोशिका यानी कि इंट्रासेलुलर फ्लूइड के अंदर इंटर किए जाएंगे, ठीक है, क्लियर हो गया इतना। तो इस तरह से इनके अंदर जो मेम, जो पोटेंशियल मेम्ब्रेन, इनके अंदर जो पोटेंशियल आता है मेम्ब्रेन के ऊपर, उसको अपन लोग बोलते हैं रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल। क्या बोलते हैं उसको अपन लोग, resting membrane potential, very very important. कितना होता है, माइनस सेवेंटी होता है। पहला स्टेप क्लियर हो गया, ओके। तो पहला स्टेप अपन को इतना ही याद रखना है। अब बात करते हैं सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप इसके अंदर थ्रेशोल्ड पोटेंशियल वगैरह भी आता है, लेकिन इतना अपने है, ये इतना अपने सिलेबस में है नहीं है, तो अपन लोग इसको नहीं देखेंगे। देन आता है डीपोलराइजेशन। अब बात करेंगे अपन लोग डीपोलराइजेशन, सेकंड स्टेप, ध्यान से समझना। सेकंड स्टेप क्या होता है, डीपोलराइजेशन। सेकंड क्या होता है, डीपोलराइजेशन आता है, ठीक है, डीपोलराइजेशन। तो डीपोलराइजेशन में क्या होता है, जैसे ही इंपल्स मिलता है, ठीक है, जैसे ही इंपल्स जनरेट होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान समझना। डीपोलराइजेशन के से क्या होता है, छूने से सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल का सोडियम का जो इन्फ्लक्स होता है वो बढ़ जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैं फिर से मेम्ब्रेन बना रहा हूं, ठीक है, कौन सी है, एक्सोनिमा। यहां पर क्या होता है, यहां पर सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल, ध्यान से देखना ये क्या है, सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल है, ठीक है, समझना इसको, ये क्या है, सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल है। ये सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल क्या हो जाता है भैया, ओपन हो जाता है। क्या हो जाता है, ओपन हो जाता है। जैसे ही sodium voltage gated channel open होता है तो सोडियम जो होता है वो इन्फ्लक्स बढ़ जाता है। सॉरी, सोडियम का क्या होता है, इन्फ्लक्स बढ़ जाता है। इन्फ्लक्स का मतलब क्या होता है, बाहर से अंदर की तरफ सोडियम आयंस क्या हो जाएंगे, अंदर हो जाएंगे। तो अंदर बहुत सारे सोडियम आयन हो गए, ठीक है। जैसे अंदर बहुत सारे सोडियम आयन हो गए तो अंदर जो चार्ज आएगा वो कैसा आएगा, पॉजिटिव। तो इसका अपोजिट क्या बनेगा, बाहर की साइड नेगेटिव चार्ज।
ठीक है। इस कंडीशन के अंदर इस सेकंड वाली जो प्रोसेस है, डीपोलराइजेशन वाली स्टेज है, इस टाइम क्या होता है, सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप क्या होता है, क्लोज रहता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना, सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप क्या होता है, क्लोज रहता है, ठीक है, क्लोज रहता है। ओनली एंड ओनली इस टाइम सोडियम जो सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल होता है वही ओपन होता है। क्या क्या बंद रहता है, तो आपको याद रखना है सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप बंद रहता है और साथ ही साथ पोटेशियम वोल्टेज गेटेड चैनल भी क्या होता है, क्लोज रहता है, ठीक है। तो केवल और केवल यहाँ पर सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल ही ओपन रहता है। मैं यहाँ पर नोट कर रहा हूँ क्या, सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल जो होते हैं वो ओपन हो जाते हैं। सेकंड वाला कंप्लीट हो गया। डीपोलराइज, इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, डीपोलराइजेशन बोलते हैं, ठीक है। इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, डीपोलराइजेशन। तो यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, नॉर्मली वो सभी चीज़ यही है कि भैया कौन सी मेम्ब्रेन के ऊपर चार्ज कैसा आ जाता है, ठीक है। बाहरी सतह पर ऋणात्मक चार्ज आ गया, आंतरिक सतह के ऊपर धनात्मक चार्ज आ गया, जैसे आप देख रहे हो, ठीक है। तो नॉर्मली यही दे रखा है। और डायग्राम के अंदर जो फर्स्ट डायग्राम दे रखा है ना, ये किसका है, ये है डीपोलराइजेशन का। किसका, डीपोलराइजेशन का, ठीक है। तो इसके अंदर वाला जो चार्ज है वो कैसा होता है, पॉजिटिव चार्ज है। ध्यान से देखना, ये डीपोलराइजेशन हो रहा है, ये क्या है, सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल यहाँ पर ओपन है, तो सोडियम क्या आएगा इसके अंदर, इन्फ्लक्स। सोडियम का क्या आएगा, इन्फ्लक्स। तो जैसे यहाँ सोडियम अंदर आया तो यहाँ पे चार्ज कैसा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब क्या करेगा, ये मूव करेगा, इंपल्स क्या हो जाएगा, आगे की तरफ मूव करेंगे, तब अपन इसको क्या बोलेंगे, रिपोलराइजेशन। तो ये वाला जो अपन को सेकंड वाला फिगर दिख रहा है उसमें क्या है, रिपोलराइजेशन। तो रिपोलराइजेशन में क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। थर्ड स्टेप, थर्ड स्टेप क्या होती है, रिपोलराइजेशन, ठीक है। तो रिपोलराइजेशन की अपन लोग बात करते हैं तो मैं आपको बताता हूँ रिपोलराइजेशन में एक्चुअली यहाँ पे मैं आपको डायग्राम बना के समझा देता हूँ। रिपोलराइजेशन में क्या होता है, potassium voltage gated channel open होता है। ध्यान समझना क्या क्या, एक तो पोटेशियम वोल्टेज गेटेड चैनल यहाँ पर ओपन होता है, मैं डायग्राम बना रहा हूँ, ठीक है। ये कौन सा है, पोटेशियम वोल्टेज गेटेड चैनल। ये क्या होता है, आउटफ्लक्स करता है, ये इसको अपन लोग ई फ्लक्स भी बोलते हैं, ई फ्लक्स, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इंट्रासेलुलर फ्लूइड होता है, तो इंट्रासेलुलर फ्लूइड से पोटेशियम आयन क्या करेगा, बाहर की तरफ मूव करवाएगा। पोटेशियम कहाँ लेके जाएगा, बाहर की तरफ, सेल से बाहर की तरफ। इसी के साथ साथ इसी के साथ साथ यहाँ पर यहाँ पर जो सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप होता है वो भी क्या हो जाता है, ओपन हो जाता है। ध्यान से, जो सोडियम पोटेशियम पंप होता है, एटीपीएस पंप होता है, वो भी ओपन हो जाता है। तो वो क्या करता है, वही इसका रोल है। तीन सोडियम के जो आयन होते हैं वो तो बाहर, तीन सोडियम के आयन तो बाहर, और दो पोटेशियम के आयन क्या करेगा, अंदर लाएगा। दो पोटेशियम के आयन क्या करेगा, अंदर लाएगा। तो जो थर्ड स्टेज है जिसको हम लोग रिपोलराइजेशन बोलते हैं, इसके अंदर क्या क्या होता है, ध्यान से समझना। तो इसके अंदर पोटेशियम वोल्टेज गेटेड चैनल तो ओपन हो जाते हैं और sodium voltage gated channel close हो जाते हैं, ठीक है। और ATPase pump, sodium potassium ATPase pump वो भी ओपन हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है। इतना क्लियर हो गया, ओके। इनका आपको पोटेंशियल डिफरेंस भी याद रखना है, ठीक है। पहला कितना, माइनस सेवनटीन, सॉरी पहला माइनस सेवेंटी, फिर प्लस थर्टी, फिर फिर क्या आएगा, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट। तो पोटेंशियल डिफरेंस आप लोगों को आना चाहिए, पहला minus seventy milli volt, second आएगा प्लस थर्टी फाइव या थर्टी मिली वोल्ट, थर्ड आएगा माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट। वापस से मान लो ये जो पोटेशियम का आउटफ्लक्स है वो कंटिन्यूसली हो ही रहा है, तब ये क्या करेगा, माइनस एट्टी मिली वोल्ट तक चला जाएगा। उसको अपन लोग क्या बोलेंगे, हाइपर पोलराइजेशन। क्या बोलेंगे उसको अपन लोग, हाइपर पोलराइजेशन। जब माइनस एट्टी या minus eighty five, minus ninety milli volt तक हो जाता है तब अपन इसको क्या बोलते हैं, हाइपर पोलराइजेशन बोलते हैं। कब, जब पोटेशियम आयन अधिक मात्रा में बाहर आ जाते हैं तब क्या हो जाता है, इसका विभवांतर माइनस एट्टी फाइव या फिर माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट तक हो जाता है, उसको अपन लोग क्या बोलते हैं, हाइपर पोलराइजेशन बोलते हैं। तो बच्चों शॉर्ट के अंदर आपको बस इसमें इतना ही याद रखना है। क्या क्या याद रखना है, सपोज करना ये फर्स्ट स्टेप है, ये सेकंड स्टेप है, ये थर्ड स्टेप है। ध्यान से देखना, इसके मैं समराइज कर रहा हूँ। पहले स्टेप के अंदर मान लो ये एक्सोनिमा, इसके एक्सोनिमा और इसके एक्सोनिमा। अब ध्यान सुनना मैं जो बोल रहा हूँ, इसके अंदर बाहर की तरफ जो चार्ज है वो कैसा आएगा, पॉजिटिव चार्ज है, ठीक। अंदर की साइड कैसा आएगा, negative charge, because of chloride ion वगैरह, फॉस्फेट आयन वगैरह अंदर की साइड ज़्यादा होते हैं। देन क्या करेगा, then sodium voltage gated channel open हो जाता है तो अंदर की साइड कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज, बाहर की साइड नेगेटिव चार्ज। इसके अंदर क्या होता है, एटीपीएच पंप और potassium voltage gated channel open होता है, तब इसके अंदर वापस अंदर की साइड कैसा चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज, और बाहर की साइड कैसा है, पॉजिटिव चार्ज है। तो इसके अंदर फर्स्ट स्टेप को अपन लोग बोलते हैं रेस्टिंग स्टेज। क्या बोलते हैं इसको अपन लोग, रेस्टिंग स्टेज। वैसे बोले तो इसको अपन लोग पोलराइजेशन बोलते हैं, ठीक है, पोलराइजेशन, पोलराइजेशन। इसको अपन लोग बोलते हैं डीपोलराइजेशन और इसको अपन लोग बोलते हैं रिपोलराइजेशन, ठीक है। तो पोलराइजेशन के अंदर ध्यान समझना, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट होता है विभवांतर। इसके अंदर पोटेशियम जो इन्फ्लक्स है वो बहुत ज़्यादा रहता है, पोटेशियम का इन्फ्लक्स बहुत बहुत ज़्यादा रहता है, या मैं ऐसा बोलूँ कि पोटेशियम और क्लोराइड आयन के लिए तो ये परमिएबल होता है और सोडियम आयन के लिए बहुत ही लीस्ट परमिएबल होता है या फिर न होता है, ठीक है। तो इसके अंदर ध्यान सुनना, सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल इसके अंदर एब्सेंट होता है, very very important, sorry close रहता है। Sodium voltage gated channel and potassium voltage gated channel होता है वो क्लोज रहते हैं, लेकिन इसके अंदर सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप होता है वो इसके अंदर ओपन रहता है। सेकंड हैंड डीपोलराइजेशन की बात करें तो इसके अंदर फर्स्ट पॉइंट अपन को ये याद रखना है कि इसके अंदर only and only sodium voltage gated channel open होता है, बाकी एटीपीएस पंप भी बंद रहता है और पोटेशियम वोल्टेज गेटेड चैनल भी क्लोज रहता है। इसके अंदर बात करते हैं थर्ड यानी कि रिपोलराइजेशन के अंदर, तो यहाँ पर potassium voltage gated channel open होता है और साथ ही साथ एटीपीएस पंप यानी सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप इसके अंदर ओपन होता है। तो क्लोज कौन सा हुआ, सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल इसके अंदर क्लोज होता है। तो याद रखना potassium voltage gated channel open होता है, sodium voltage gated channel close होता है और साथ ही साथ आपको याद रखना है एटीपीएस पंप भी इनके अंदर ओपन होता है। तो इतना क्लियर हो गया, ओके। बस नॉर्मली आपको यही याद रखना है, ठीक है।
बाकी इसके अंदर बस यही दे रखा है। आवेगों का संचरण कैसा होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी अपन को समझना, ध्यान से समझना। आवेगों का संचरण, तो इसके अंदर बात की गई है न्यूरॉन्स के बीच की एक बात की गई है, तो इसके अंदर बात की गई है सिनेप्स। तो सिनेप्स का निर्माण कैसे होता है, ध्यान से देखना। एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक संचरण के लिए क्या बनाया होता है, सिनेप्स बनाया हुआ होता है। सिनेप्स का निर्माण कैसे होता है, प्री सिनेप्टिक नॉब्स, ठीक है, पोस्ट सिनेप्टिक नॉब्स एंड दोनों के बीच का जो दरार होता है उसको अपन लोग बोलते हैं सिनेप्टिक क्लाफ्ट। ये तीनों मिलकर सिनेप्स का निर्माण करती है। तो सिनेप्स के अंदर तीन चीज आती है, कौन कौन सी, प्री सिनेप्टिक मेम्ब्रेन या प्री सिनेप्टिक नॉब, ठीक है, दूसरी आती है सिनेप्टिक क्लाफ्ट, ठीक है, जिसको अपन लोग सिनेप्टिक दरार बोलते हैं, फिर आता है पोस्ट सिनेप्टिक नॉब या फिर पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन आता है, ठीक है। तो ये तीनों मिलकर सिनेप्सिस या फिर सिनेप्स का निर्माण करते हैं। सिनेप्स वैसे दो प्रकार के होते हैं, एक तो इलेक्ट्रिक सिनेप्स होते हैं, इलेक्ट्रिकल सिनेप्स बोलते हैं, एक होता है केमिकल सिनेप्स बोलते हैं। जो फास्ट होता है वो कौन सा होता है बच्चों, इलेक्ट्रिकल सिनेप्स होता है, वो बहुत ज़्यादा फास्ट होता है, अपनी बॉडी में बहुत ही कम जगह है, ठीक है। लेकिन जो केमिकल सिनेप्स होता है वो अपनी बॉडी में बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये स्लो होता है कंपेरिजन टू इलेक्ट्रिकल सिनेप्स के। अब अपन लोग बात करते हैं इसके अंदर किस तरफ से इसका संचरण होता है, ठीक है। तो इसमें एक डायग्राम दे रखा है अपन को, ओके, तो ये डायग्राम दे रखा है, ये डायग्राम अपन को समझना है, ध्यान से समझना। ये वाला पोर्शन एक्सोन है, यहाँ पर अपन को क्या दिख रहा है ये, तो इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, सिनेप्टिक नॉब प्रेजेंट है। सिनेप्टिक नॉब के अंदर सिनेप्टिक वेसिकल्स प्रेजेंट है और सिनेप्टिक वेसिकल्स के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर भरे होते हैं। ये क्या करते हैं, यहाँ से आते हैं और इसके जो प्री सिनेप्टिक नॉब होते हैं वहां पर आके ये फट जाते हैं। इनके अंदर जो केमिकल होता है न्यूरोट्रांसमीटर, वो इस क्लाफ्ट के अंदर आकर फैल जाता है, इस क्लाफ्ट के अंदर फैल जाते हैं और आगे लगे हुए जो पोस्ट सिनेप्टिक नॉब होते हैं उसके रिसेप्टर से ये बाइंड कर जाते हैं, ठीक है। तो इसके रिसेप्टर से ये बाइंड कर जाते हैं। अब ये जो फिनोमिना होता है वो किस तरह से होता है, अगर आप उसको ध्यान से सुनोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर बहुत ही कुछ लिखा हुआ है, लेकिन आपको उसको समझने के लिए पहले इसका एक कंप्लीट फ्लो चार्ट आपको समझना पड़ेगा, सीक्वेंस इसकी आपको समझनी पड़ेगी। तो फर्स्ट अपन लोग बात करते हैं पहली सीक्वेंस। पहला क्या होता है, स्टार्टिंग में क्या होता है, स्टार्टिंग में क्या होता है, एक्चुअली जो इंपल्स होते हैं वो प्री सिनेप्टिक मेम्ब्रेन पर आते हैं। ध्यान से देखना, ध्यान से समझना। पहला क्या होता है, पहला इंपल्स जो होते हैं, पहला जो पॉइंट है, पहला क्या होता है, फर्स्ट जो होता है इसके अंदर जो इंपल्स होते हैं वो प्री सिनेप्टिक प्री सिनेप्टिक मेम्ब्रेन के ऊपर आते हैं। इंपल्स कहाँ आ गए, आप प्री सिनेप्टिक मेम्ब्रेन के ऊपर आ गए। उसके अंदर क्या होता है, वहां पर पहुंचने के बाद कैल्शियम वोल्टेज गेटेड चैनल यहां पर खुल जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मैं यहां पर लिख रहा हूं, कैल्शियम वोल्टेज गेटेड चैनल यहां पर खुल जाता है। जैसे कैल्शियम वोल्टेज गेटेड चैनल यहां पर खुल जाएगा तो जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से सिनेप्टिक नॉब के अंदर ये क्या करते हैं, प्रवेश कर जाते हैं, ठीक है। तो कैल्शियम आयन क्या आ जाएंगे, इसके अंदर प्रवेश कर जाते हैं। यहाँ पर कैल्शियम इसके अंदर प्रवेश करने के बाद में फिर क्या होता है, जो सिनेप्टिक वेसिकल्स होते हैं वो प्री सिनेप्टिक मेम्ब्रेन से टकराते हैं, ठीक है। ये जो सिनेप्टिक वेसिकल्स अपन को दिख रही है कहाँ पे टकराएगी, यहाँ पर टकराएगी, ठीक है, इस मेम्ब्रेन पर टकराती है। जैसे इस मेम्ब्रेन पर टकराएगी तो यहाँ पर क्या होती है, रैप्चर हो जाती है, फट जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर फटने के बाद जो न्यूरो होते हैं वो कहाँ पर आ जाते हैं बच्चों, वो यहाँ पर इस जो क्लाफ्ट अपन को दिख रहा है इस क्लाफ्ट के अंदर वो आ जाते हैं। इस क्लाफ्ट में जैसे ही आते हैं यहाँ पर sodium voltage gated channel open हो जाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्या बच्चों, sodium voltage gated channel open हो, जैसे sodium voltage gated channel open होते हैं ये पोस्ट सिनेप्टिक जो अपन को नॉब दिख रही है, ये वाला पोर्शन जो पोस्ट सिनेप्टिक नॉब है, यहाँ पर डीपोलराइजेशन स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, डीपोलराइजेशन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये इंपल्स कहाँ पे आ जाएंगे बच्चों, इधर आ जाएगी, इसको वापस से डीपोलराइज कर देंगे। तो ये कंप्लीट सीक्वेंस चलता है न्यूरो, ये कंप्लीट सीक्वेंस चलता है नर्व इंपल्स को जनरेट करने के लिए, नर्व इंपल्स को ट्रांसफर करने के लिए, ठीक है। तो इसके अंदर बस यही बातें बताए रखी है, बाकी इसके अंदर कुछ खास दे नहीं रखा, जो मैंने सीक्वेंस बताई है बस इसी को इसने थ्योरी के फॉर्म में लिख रखा है, ठीक है। तो आप इसको एक बार रीड आउट कर लेना, ओके। देखो दो तरह के न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं, ठीक है, दो तरह के न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं, एक होता है स्टिमुलेटरी ट्रांसमीटर और एक होता है इनहिबिटरी। स्टिमुलेटरी एक होता है इनहिबिटरी। तो स्टिमुलेटरी की बात करें तो ये होता है एसिटिलकोलिन होता है, एड्रेनालिन होता है, नॉर एड्रेनालिन होता है। वहीं अगर बात करें इनहिबिटरी की बात करें तो जो इनहिबिटरी होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, एक तो गाबा होता है, जी ए बी इसको बोलते हैं गामा एमिनो ब्यूटारिक एसिड। एक होता है डोपामिन होता है, ठीक है, ग्लाइसिन वगैरह होते हैं, ये कैसे होते हैं, इनहिबिटरी होते हैं। तो अपन को ये भी थोड़ा सा याद रखना, एक्चुअली इसके अंदर दे नहीं रखा है।